Hi guys, welcome to my channel. तो अभी इस वक्त मैं हूँ Anjuna Beach पे और मैं आपको दिखाऊंगी कि अभी इस वक्त आप goa आ रहे हैं और आप Anjuna Beach आते हैं तो यहाँ पे क्या सिचुएशन है, क्राउड कैसा है। तो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और goa से रिलेटेड ऐसी ही लेटेस्ट वीडियोस एंड अपडेट्स के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए घूमते हैं Anjuna Beach.
तो ये Anjuna Beach का फर्स्ट टूरिस्ट पॉइंट है। तो अगर आप यहाँ पे आते हैं तो इसका एंट्रेंस आपको कुछ ऐसा दिखेगा और यहाँ पे अभी कुछ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो कुछ टाइम बाद ये जगह और भी ज़्यादा ब्यूटीफुल होने वाली है। और जब आप यहाँ आएंगे तो आपको स्टार्टिंग में ही ऐसी छोटी छोटी ईटिंग शॉप्स मिल जाएंगी जहाँ से आप भुट्टा ले सकते हैं, पाइनएप्पल, इस तरह की चीज़ें। और आप जंक ज्वेलरी यहाँ से, बोहीमियन ज्वेलरीज यहाँ से आप ले सकते हैं। सो, ये यहाँ पे आपको कुछ शॉपिंग ऑप्शंस भी मिल जाएंगे और यहाँ से आपको नीचे जाना होगा और आप देख सकते हैं यहाँ पे I think कोई न्यू रेस्टोरेंट कंस्ट्रक्ट हो रहा है। तो अगर यहाँ पे रेस्टोरेंट आता है तो आप देख सकते हैं यहाँ से इसका कितना ब्यूटीफुल व्यू आने वाला है। तो इस जो ये Anjuna Beach का पॉइंट है, इस पे यहाँ पे आपको सारे बीच साइड रेस्टोरेंट्स दिख जाएंगे with a beautiful view of this Anjuna beach. और ये नीचे यहाँ पे जाने के लिए आपको थोड़ा सा रास्ता है, आप वहाँ से जाके नीचे बीच पे जा सकते हैं। सो अदरवाइज़ अगर आप यहाँ पे खड़े होकर के ये व्यू देखना चाहते हैं, बैठना चाहते हैं, थोड़ा रिलैक्स होना चाहते हैं, so that is what you can do. Otherwise you can go down और आप थोड़ी यहाँ पे फ़ोटोज़ भी क्लिक कर सकते हैं। So this is how it looks here right now. और ये जो आप सामने देख रहे हैं, these are all beach side restaurants जहाँ पे आप अपना खाना एंजॉय कर सकते हैं with nice music and this beautiful view of Anjuna beach. तो अब मैं थोड़ा सा यहाँ से नीचे से आपको व्यू दिखा देती हूँ। पहले मैं ऊपर खड़ी थी, अब ये मैं नीचे आ गई हूँ बीच के पास में। सो फ्रॉम here आप ये समुद्र के एकदम पास आ सकते हैं। But this place is not very nice for swimming. अगर आप स्विम करना चाहते हैं तो उसके लिए दूसरा पॉइंट है जहाँ पे आपको नेक्स्ट मैं लेके चलूँगी। बट यहाँ पे you can just sit and relax, enjoy the view. And यहाँ पे यही बीच साइड पे ऐसी ये मार्केट है where you can do a lot of shopping. और यहाँ पे इस साइड पे आपको बहुत सारे ईटिंग ऑप्शंस मिल जाएंगे, शॉपिंग ऑप्शंस मिल जाएंगे, tattoo shops are available here और बहुत सारे गेस्ट हाउस एंड छोटे छोटे स्टे ऑप्शन आपको यहाँ पे आ, मिल जाएंगे। सो इन केस अगर आप आते हैं तो आप अगर यहीं से सीधा अंदर की तरफ जाएंगे तो स्ट्रेट आपको बहुत सारे ऐसे ऑप्शंस मिल जाएंगे। एंड this side अभी मैं आपको लेके चलती हूँ, यहाँ पे मैं आपको एक रेस्टोरेंट दिखाऊंगी जहाँ से you get a beautiful view and these are some beautiful beachy vibe collection. So इस तरह के अगर आप goa आते हैं तो इस तरह के आप अपने लिए कुछ कपड़े यहाँ से ले सकते हैं। एंड यहाँ पे सेल में भी बहुत सारे यहाँ पे कपड़े अवेलेबल थे। So this is Lush restaurant, so they have awesome food available here. और इनका जो यहाँ पे रेस्टोरेंट से जो ये व्यू है that is also awesome. And ये अब हम आगे हैं Anjuna Beach के मेन बीच पॉइंट पे। तो ये एंट्रेंस है और आज मॉर्निंग में ही यहाँ पे बारिश हुई थी। और अगर आप अपनी टू व्हीलर फोर व्हीलर लेकर के आते हैं तो यहाँ पे पे पार्किंग अवेलेबल है। फोर व्हीलर के लिए around hundred rupees pay parking है और टू व्हीलर के लिए twenty to thirty rupees pay parking है, जो कि नॉर्मल हमेशा रहता है, वही प्राइस है अभी भी। और यहाँ से Anjuna Beach के लिए ये एंट्रेंस है और एंट्रेंस पे ही आपको ऐसी बहुत सारी शॉप्स मिल जाएंगी और ये सब शॉप्स ओपन है, अभी कोई भी शॉप्स क्लोज नहीं है, सब शॉप्स यहाँ पे ओपन हो चुकी हैं और आपको यहाँ पे बहुत ही ब्यूटीफुल कलेक्शन मिल जाएगा। So here you can see they have such beautiful collection, बहुत सारे ड्रीम कैचर्स और अलग अलग तरह की goa वाइब्स वाली यहाँ पे चीज़ें अवेलेबल हैं जो आप यहाँ से परचेज़ करके अपने लिए ले जा सकते हैं। So this is how Anjuna beach market right now. और यहाँ से जब हम आगे की तरफ जाएंगे तो आप सीधा बीच पे पहुँच जाएंगे और मैं अभी आपको बीच की सिचुएशन दिखाती हूँ कि अभी बीच पे क्या सिचुएशन है। तो आप यहीं से क्राउड देख सकते हैं कि अभी इस वक्त बीच पे कितना ज़्यादा क्राउड है, कितने सारे टूरिस्ट अभी इस वक्त Anjuna Beach पे हैं। So this is how the entrance look right now at Anjuna beach. तो इस तरफ भी सो, अभी क्योंकि बारिश हो रही है और अभी थोड़ी देर के लिए बारिश रुकी हुई थी, सो that is how मैं ये बीच कवर कर पाई। सो, आप देख लीजिए कि अभी बीच के अंदर भी जा रहे हैं। सो, क्योंकि बारिश कम हो रही है सो, बीच में अंदर जा कर के लोग इंजॉय कर पा रहे हैं। सो, अगर बहुत ज़्यादा बारिश होगी और अगर कुछ खतरा लगता है तो जो यहाँ पे बीच पे लाइफ गार्ड रहते हैं, वो आपको मना कर देंगे, बीच से बाहर आने के लिए बोल देंगे। तो अभी यहाँ पे वाटर स्पोर्ट्स अवेलेबल नहीं है, बीच रैक्स भी अभी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। सो यहाँ पे बीच साइड आपको ऐसे रेस्टोरेंट मिल जाएंगे। ये शेरे पंजाब रेस्टोरेंट है जो कि ओपन है।
तो अभी इवनिंग का टाइम है, सो अराउंड सिक्स ओ क्लॉक हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जितने भी बीच साइड रेस्टोरेंट्स हैं, ये कुछ रेस्टोरेंट्स अभी बंद हैं बट बहुत सारे रेस्टोरेंट्स अभी भी ओपन हैं और बहुत ज़्यादा क्राउड है अभी इस वक्त Anjuna Beach पे। अगर आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे टूरिस्ट हैं इस साइड पे। वेदर बहुत अच्छा है इस वक्त, बारिश नहीं हो रही है। और अभी अगर इस टाइम पे आप Anjuna Beach पे आते हैं तो Anjuna Beach पे वैसे भी जो सी शोर है वो छोटा है तो लहरें बहुत ऊपर तक आती है और इस टाइम पे जो कि मानसून टाइम है यहाँ पे इस टाइम पे तो और भी ज़्यादा लहरें ऊपर तक आ रही है यहाँ पे। So this is the situation right now at Anjuna Beach. So food के लिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे। So this is one restaurant which is close, but आगे रेस्टोरेंट्स हैं जो अभी ओपन हैं।
Anjuna Beach पे जैसे जैसे शाम का टाइम बढ़ता जा रहा था वैसे वैसे यहाँ पे क्राउड भी बढ़ता जा रहा था। और अगर आप Anjuna Beach पे हैं और आप अपने लिए कोई स्टे ऑप्शन देख रहे हैं तो यहाँ पे Anjuna Beach पे आपको बहुत सारे स्टे ऑप्शन भी मिल जाएंगे। बहुत सारे हॉस्टल ऑप्शन भी है यहाँ पे फॉर बजट ट्रैवलर्स, जहाँ पे आपको around three hundred rupees four hundred rupees तक पर नाइट स्टे अवेलेबल रहता है। बहुत सारे हॉस्टल्स में आपको ब्रेकफास्ट भी अवेलेबल रहता है। सो I try कि मैं एक हॉस्टल पे सेपरेट वीडियो करूं ताकि आपके लिए वो हेल्पफुल हो जो लोग बजट ट्रैवल करना चाहते हैं। Anjuna Beach पे जब आप आगे की तरफ बढ़ते जाएंगे so you will reach at this point जहाँ पे आप देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे टूरिस्ट अभी इस वक्त यहाँ पे हैं और ये सब अपनी एक पिक्चर क्लिक कराने के लिए यहाँ पे खड़े हैं। Because यहाँ पे जब बीच का पानी इस रॉक को हिट करता है तो वो बहुत ऊपर तक जाता है और वहाँ पे आपकी पिक्चर्स बहुत अच्छी आ सकती हैं। But this is one of the most riskiest point at Anjuna Beach. और यहाँ पे आपने थोड़ी देर पहले एक साइन बोर्ड भी देखा होगा, डेंजर का साइन बोर्ड लगा हुआ है और फोटोग्राफी not allowed here करके आपको साइन बोर्ड लगा हुआ है वार्निंग के लिए। But still you can see so many people here. So it is a riskiest point क्योंकि जब पानी बहुत ज़ोर से हिट करता है तो वो बहुत फोर्स के साथ आता है और अगर आप वहीं पे खड़े हैं तो वो पानी आपको नीचे समुद्र में भी ले जा सकता है और उससे किसी की भी जान जाने का भी खतरा रहता है। सो जस्ट बी केयरफुल। अगर आप ऐसे साइन बोर्ड देखते हैं so just follow the warning and be safe whenever you come to Goa. आप इंजॉय कीजिए but with safety. So this is how it looks right now here. आप देख सकते हैं कि पानी कितना ऊपर तक जा रहा है। So I was standing at a very long distance और मैं वहीं से ये वीडियो ले रही थी। जूम का बटन क्लिक करके मैंने क्लोज़अप लिए हैं यहाँ के। So this is it. मैं अपने इस चैनल पे goa से रिलेटेड ऐसी ही वीडियोस एंड अपडेट्स लाती रहती हूँ, तो अगर आपको goa की वीडियोस देखने में और यहाँ की सभी लेटेस्ट अपडेट्स जानने में इंटरेस्ट है तो मेक श्योर कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इस चैनल को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो हर बार की तरह अब हम मिलेंगे हमारे नेक्स्ट goa स्पॉट पे। Till then keep loving Goa, take care, bye.